छः नंबर प्रश्न करें ओ सादा नीरा के लेखक कौन है? तो ओ सादा नीरा के लेखक जगदीश चंद्र माथुर जी है, यानी कि छः का राइट आंसर ए होगा। सात नंबर प्रश्न करें जे कृष्णमूर्ति की इनमें से कौन सी रचना है? ए नंबर ऑप्शन करा है रोज, बी नंबर ऑप्शन करा है संपूर्ण क्रांति, और सी नंबर ऑप्शन करा है बातचीत, और डी नंबर ऑप्शन करा है शिक्षा। तो आप याद किए होंगे कि रोज जो पाठ के लेखक है वो अज्ञेय जी है, यानी कि सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्य अज्ञेय जी है। आपको यह भी बात मालूम होगा कि जो संपूर्ण क्रांति है ना, कहाँ है संपूर्ण क्रांति? हाँ, संपूर्ण क्रांति है, इनका लेखक जयप्रकाश नारायण जी है, और बातचीत का लेखक बालकृष्ण भट्ट है, लेकिन शिक्षा का लेखक जो है वह जे कृष्णमूर्ति जी है। तो राइट आंसर सात का डी हो गया शिक्षा। आठ नंबर प्रश्न को देखते हैं हम लोग। आठ नंबर प्रश्न करा है कडवक के रचयिता कौन है? तो याद रखिएगा कडवक के जो रचयिता है ना वह जायसी जी है, यानी कि आठ का राइट आंसर क्या होगा? सी नंबर होगा, जायसी जी। अगर आपसे पूछा जाएगा कि जायसी जी का जन्म कब हुआ, मलिक मोहम्मद जायसी का जन्म कब हुआ है, तो याद रखिएगा चौदह सौ बानवे में। अगर पूछ देगा कि मलिक मोहम्मद जायसी जी की मृत्यु कब हुआ है तो पंद्रह सौ अड़तालीस में मृत्यु कब हुआ है तो पंद्रह सौ अड़तालीस में। यह भी आप लोग साथ में प्रश्न याद करके रखिएगा। चलिए नौ नंबर प्रश्न को देखते हैं। नौ नंबर प्रश्न करा है साहित्य लहरी किन की रचना है? ए नंबर ऑप्शन करा है जायसी की, बी नंबर ऑप्शन करा है तुलसीदास की, सी नंबर ऑप्शन करा है कबीरदास की, और डी नंबर ऑप्शन करा है सूरदास की। तो राइट आंसर इसका होगा सूरदास की। अगर आपसे पूछेगा कि फिर प्रश्न पूछेगा कि सूरदास की जन्म कब हुआ था, तो यह भी साथ में याद रखिए चौदह सौ अठहत्तर में हुआ था अनुमानतः। अगर इसी इन्हीं का मृत्यु पूछेगा, यानी कि प्रश्न आपसे पूछा जाएगा कि सूरदास की मृत्यु कब हुआ था, तो पंद्रह सौ अड़तालीस में यह भी पूछ याद रखिएगा। और सूरदास की जो पाठ है वह क्या है, तो पद है, यह भी साथ में याद रखिएगा। तो चलिए हम लोग सीधे अगला प्रश्न को देखते हैं। दस नंबर प्रश्न करा है कवितावली के रचनाकार कौन है? ऑप्शन ए का है जायसी, और जायसी के, जायसी जी का पाठ कौन है आप लोग कमेंट करके यह बताइएगा। और बी नंबर ऑप्शन करा है सूरदास, यानी कि कवितावली के रचनाकार जो है वह तुलसीदास जी है। तो दस का राइट आंसर क्या होगा? बी होगा।